Hello students of class fifth. बच्चों, आज हम हिंदी पाठमाला में चैप्टर थर्टीन पढ़ेंगे, जिसका नाम है साक्षात्कार चीते से। तो इस, ये कहानी है चीते के बारे में, इसमें हम चीते के बारे में पढ़ेंगे। चीता जो कि हमारा एक राष्ट्रीय पशु है और हमें पशु पक्षियों से बहुत प्यार करना चाहिए, हमें उन पर अत्याचार नहीं करना चाहिए। बच्चों, यहाँ आपको एक पिक्चर दी हुई है, नीचे बिल्ली परिवार के कुछ सदस्यों के चित्र दिए हुए हैं, इनके नाम लिखने हैं आपको। देखो, ये आपको पिक्चर दी हुई है, आप सबको इनके नाम लिखने हैं। इसके बाद हम अपनी कहानी स्टार्ट करेंगे, जिसमें वार्तालाप दिया हुआ है दो लोगों के बीच में। पहला तो प्रश्न करता है जो कि प्रश्न पूछते हैं, और सेकंड चीता है जो कि उनके बारे में, अपने बारे में बताते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले देखिए प्रश्नकर्ता, नमस्ते चीता जी, आप कैसे हैं? चीता, बहुत अच्छा हूँ, नमस्ते। प्रश्नकर्ता, अपने व्यस्त समय में से आपने हमसे बातचीत करने के लिए समय निकाला, इसके लिए धन्यवाद। चीता, यह कोई बड़ी बात नहीं है, वैसे भी दोपहर को मैं आराम करता हूँ। तो यानी कि चीते ने अपने बारे में बताया कि मैं दोपहर को आराम करता हूँ, मेरे काम का समय तो सुबह और शाम होता है। प्रश्नकर्ता, वह क्यों? चीता, सुबह और शाम के समय गर्मी कम होती है ना, इसलिए शिकार करने में थोड़ी आसानी होती है। प्रश्नकर्ता, गर्मी तो रात में भी कम होती है, आपके भाई शेर तो रात में भी आराम से शिकार करते हैं। तो यहाँ चीता अपने बारे में उनको बता रहे हैं। चीता, बहुत से जानवर हैं जो रात में शिकार कर लेते हैं, पर मुझे रात में ठीक से दिखाई नहीं देता। तो यानी कि यहाँ चीता को रात में ठीक से दिखाई नहीं देता, हमें यह पता चला। वैसे दिन में तो मैं पाँच किलोमीटर दूर खड़े शिकार को भी देख सकता हूँ। प्रश्नकर्ता बोलते हैं, वाह, आपकी नज़र तो काफ़ी तेज है। चीता, तारीफ के लिए शुक्रिया। प्रश्नकर्ता, आपके शरीर की चित्तियां भी बहुत खूबसूरत हैं। बच्चों, चित्तियां क्या होते हैं, आपने देखे होंगे चीते के शरीर पर बहुत सारे आपने देखे होंगे निशान होते हैं, दाग धब्बे होते हैं, तो उनको चित्तियां बोलते हैं। चीता, धन्यवाद, ये चित्तियां मेरे बहुत काम आती हैं। प्रश्नकर्ता, मतलब? चीता, दरअसल ये शिकार करने में मेरी सहायता करती हैं। देखिए, अगर शिकार को पकड़ना है तो मुझे चुपके से उसके पास तक जाना होता है। जब मैं घास झाड़ियों या जंगलों में चलता हूँ तो मेरी चित्तियाँ सूरज की रोशनी में परछाई जैसी लगती हैं। इस कारण मुझे मेरा शिकार मुझे देख नहीं पाता। मैं शिकार के काफ़ी नज़दीक पहुंच जाता हूँ, फिर बस एक झपट्टा और काम तमाम। प्रश्नकर्ता, अच्छा, तो आपकी नज़र और त्वचा के कारण आप इतने अच्छे शिकारी हैं। चीता, वैसे देखा जाए तो मेरा पूरा शरीर ही शिकार करने के लिए ढल चुका है। प्रश्नकर्ता, वह कैसे? चीता, थोड़ा नज़दीक आकर मेरे दांत देखिए। प्रश्नकर्ता नज़दीक आकर, अच्छा, अब आप कह रहे हैं तो पास आ जाता हूँ। ओह, ये तो बहुत नुकीले हैं। तो चीते के दांत कैसे हैं? बहुत नुकीले। चीता, जी हाँ, और ये जैसे दिख रहे हैं वैसे ही काम भी आते हैं। तीखे नुकीले दांत मांस को काटने और चीर फाड़ करने में काफ़ी उपयोगी होते हैं। ऐसे दांत आपको किसी शाकाहारी प्राणी में नहीं मिलते मिलेंगे। उनके दांत सपाट बने होते हैं ताकि घास और पत्तों को चबवा सकें। उनके लिए वैसे दांत ही उपयोगी हैं, पर मैं तो मांसाहारी हूँ, मुझे तो मांस खाना पड़ता है। यही एक चीज़ है जो मेरे शरीर को ऊर्जा दे सकती है। तो बच्चों, चीते के दांत कैसे होते हैं? तेज और नुकीले होते हैं, जिनसे वो आसानी से शिकार कर पाते हैं। अब प्रश्नकर्ता पूछते हैं, आप कह रहे थे कि आपका पूरा शरीर शिकार करने के हिसाब से ढल गया है। चीता हाँ हाँ दांत तो आपने देख ही लिए हैं, अब मेरी लंबी टांगे देखिए, मेरा छरपरा शरीर देखिए, लंबी टांगे और छर छरहरा शरीर तेज दौड़ने में मेरी सहायता करते हैं। प्रश्नकर्ता, आपके दौड़ने की गति की तो मैंने भी बहुत तारीफ़ सुनी है, आप तो धरती के सबसे तेज दौड़ने वाले स्तनधारी जानवर हैं। चीता, ठीक सुना है आपने, मैं 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकता हूँ। इंसान की बनाई हुई तेज से तेज कार को पीछे छोड़ सकता हूँ। इतनी तेज गति तक पहुँचने में मुझे समय भी बहुत कम लगता है। प्रश्नकर्ता मतलब चीता, देखिए मैं अभी खड़ा हूँ, अभी मेरी गति शून्य है। मान लीजिए मुझे कोई शिकार दिखाई दिया, अब मुझे दौड़ना है, केवल तीन सेकंड में सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ने लगता हूँ। इसके लिए मुझे काफ़ी जल्दी जल्दी सांस लेनी होती है, इसलिए मेरे फेफड़ों और दिल काफ़ी बड़े और मज़बूत होते हैं। प्रश्नकर्ता, इतनी तेज गति, आप तो ओलंपिक दौड़ में स्वर्ण पदक आसानी से जीत सकते हैं। चीता, मुझे स्वादिष्ट हिरणों और चिंकारों को पकड़ने के लिए तेज दौड़ना ही पड़ता है। आपको मालूम है वे फिजूल में इधर उधर नहीं घूमते, इसलिए उन्हें हर समय नहीं पकड़ा जा सकता। चालाक भी वे काफ़ी होते हैं, मुझसे बचने के लिए इधर उधर निकल जाते हैं। बच्चों, इसके आगे की कहानी हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करेंगे। अभी आज आपको इतना ही रीड करना है। Okay, thank you.